Hello everyone, welcome to our YouTube channel JK tutorial. Students, हम कर रहे थे क्लास टेंथ की Science का chapter magnetic effect of electric current, जिसमें आज हम करेंगे force on a current carrying conductor in a magnetic field. Force निकालेंगे हम उसकी करंट कैरिंग conductor की, जो कहाँ पे रखा गया है, magnetic field में। तो उसे स्टार्ट करने से पहले जो आज मेरी वीडियो को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं वो उसे सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो लेट अस स्टार्ट. हमने पढ़ा था कि जो इलेक्ट्रिक करंट फ्लो करता है conductor से वो प्रोड्यूस करता है magnetic field. जो हमने पीछे पढ़ा। तो जो फील्ड प्रोड्यूस कर होती है वो एग्जर्ट करती है फोर्स किस पे, मैग्नेट पे, जो मैग्नेट कहाँ पे प्लेस किया गया होता है, conductor में। एक फ्रेंच साइंटिस्ट थे एंड्रयू मैरी एम्परी, जिन्होंने ये सजेस्ट किया कि मैग्नेट क्या करता है, मैग्नेट भी एग्जर्ट करता है इक्वल और अपोजिट फोर्स किस पे, करंट कैरिंग conductor पे। ठीक है, हमने पीछे ये पढ़ा कि जो फील्ड प्रोड्यूस होती है वो एग्जर्ट करती है एक मतलब फोर्स किस पे, मैग्नेट पे। तो जो फ्रेंच साइंटिस्ट थे एंड्रयू एम्परी, उन्होंने भी ये सजेस्ट किया है कि जो मैग्नेट हमने रखा होता है वो भी एग्जर्ट करता है इक्वल और अपोजिट फोर्स किस पे, करंट कैरिंग conductor पे। और जो फोर्स किसके कारण, magnetic field के कारण एक्ट करती है करंट कैरिंग conductor पे, उसे हम डेमोन्स्ट्रेट करेंगे जो जहाँ पे हमें एक्टिविटी दी गई है। देखिए इस एक्टिविटी में आपको क्या बताया गया है, आपको एक स्मॉल एल्युमिनियम रॉड लेनी है। ठीक है, यहाँ पे दिखाया गया है ये रॉड है आपकी ए बी, इसको सस्पेंड करना है हॉरिजॉन्टली दो कनेक्टिंग वायर्स के साथ। ठीक है, ऐसा हमें यहाँ पे फिगर में शो किया गया है। आपको क्या करना है, एक स्ट्रॉन्ग हॉर्सशू मैग्नेट लेना है और उसे इस तरह से लगाना है, प्लेस करना है कि जो ये रॉड है वो इस दोनों, इसके दोनों पोल्स के बीच में लाई करे। ठीक है, और ये पुट करना है नॉर्थ पोल जो है मैग्नेट का वो वर्टिकली बिलो और साउथ पोल वर्टिकली अबोव किसके, एल्युमिनियम रॉड के, जैसा कि फिगर में आप देख रहे हो। कनेक्ट करना है एल्युमिनियम रॉड को सीरीज में किसके साथ, बैटरी के साथ, की के साथ और रियोस्टेट के साथ। उसके बाद आपने पास करना है करंट को कहाँ से, एल्युमिनियम रॉड से एंड बी से एंड ए पे, एंड बी से एंड ए पे। आपने क्या ऑब्जर्व किया, ये ऑब्जर्व हुआ कि रॉड जो थी वो डिस्प्लेस हो गई टुवर्ड्स लेफ्ट। आपने ये नोटिस किया कि जो रॉड थी वो डिस्प्लेस हुई है। रिवर्स कर दीजिए डायरेक्शन किसकी, करंट की जो फ्लो हो रही है कहाँ से, रॉड से। फिर से ऑब्जर्व कीजिए डायरेक्शन ऑफ उसकी डिस्प्लेसमेंट की। अब ये किसकी साइड थी, अब राइट थी। ठीक है, जैसे ही आपने करंट रिवर्स किया अब डायरेक्शन उसकी जो थी अपोजिट हो गई, वो राइट की साइड आ गई। अब ये करंट अपोजिट करने के कारण जो रॉड थी वो डिस्प्लेस क्यों हुई, क्या रीज़न थी, इसका क्या कारण होगा। जो डिस्प्लेसमेंट थी रॉड की इस एक्टिविटी में ये सजेस्ट करती है कि जो फोर्स एग्जर्ट हो रही है करंट कैरिंग एल्युमिनियम रॉड पे, जब उसे रखा magnetic field में, तो ये भी सजेस्ट कर रहा है कि जो डायरेक्शन थी फोर्स की वो भी क्या होगी, रिवर्स हो गई। जब हमने डायरेक्शन किसकी, करंट की जो conductor में उसको रिवर्स किया। ठीक है, डायरेक्शन जो फोर्स की थी वो भी रिवर्स हो गई जब हमने डायरेक्शन जो करंट की थी उसको रिवर्स किया। उसको चेंज करनी है डायरेक्शन फील्ड की वर्टिकली डाउनवर्ड्स इंटरचेंज करके दोनों पोल्स जो है मैग्नेट के। और फिर से हम ऑब्जर्व करेंगे कि जो डायरेक्शन है, जो डायरेक्शन है फोर्स की एक्ट कर रही है करंट कैरिंग रॉड पे, वो क्या हो जाएगी, रिवर्स हो जाएगी। ये हमें ये शो कर रहा है कि जो डायरेक्शन है फोर्स की conductor पे वो डिपेंड कर रही है डायरेक्शन ऑफ करंट पे और डायरेक्शन ऑफ magnetic field में, ठीक है, दोनों पे डिपेंड कर रही है। ये एक्सपेरिमेंट शो करते हैं कि जो डिस्प्लेसमेंट है रॉड की वो लार्जेस्ट है जब डायरेक्शन करंट की क्या होगी, राइट एंगल पे होगी, किसके साथ, डायरेक्शन ऑफ magnetic field की। जब करंट की डायरेक्शन राइट एंगल पे 90 डिग्री एंगल बनाएगी magnetic field पे, तो जो उसकी डिस्प्लेसमेंट है रॉड की वो ज़्यादा होगी, ठीक है। इस कंडीशन में क्या होगा, हम यूज़ करेंगे सिंपल रूल फाइंड करने के लिए डायरेक्शन किसकी, फोर्स की, किस पे, conductor पे। एक्टिविटी जो हमने 13.7 की है, हमने इसे कंसीडर किया था डायरेक्शन ऑफ करंट को और magnetic field जो परपेंडिकुलर होगी एक दूसरे के, और फाउंड किया कि जो फोर्स थी वो परपेंडिकुलर इन दोनों पे है। तीन डायरेक्शन जो है इलस्ट्रेट करनी है एक सिंपल रूल से, जिसे हम कहते हैं फ्लेमिंग लेफ्ट हैंड रूल, ठीक है। क्या कहते हैं उसे, फ्लेमिंग लेफ्ट हैंड रूल। इस रूल के अकॉर्डिंग क्या होता है, आपने स्ट्रेच करना है अपने थंब को, फोर फिंगर को जैसा यहाँ पे दिखाया गया है, और मिडल फिंगर किसकी, अपने लेफ्ट हैंड की, इस तरह से कि ये तीनों आपस में क्या होंगी, म्यूचुअली परपेंडिकुलर होंगी। करंट और फील्ड तो ऑलरेडी आपस में परपेंडिकुलर है, लेकिन फोर्स भी उस पर क्या है, परपेंडिकुलर, तो तीनों को आपस में म्यूचुअली परपेंडिकुलर रखना है। अगर फर्स्ट फिंगर पॉइंट कर रही है आपको डायरेक्शन magnetic field की, सेकंड, ठीक है, और सेकंड फिंगर डायरेक्शन किसकी, करंट की, तो थंब आपको पॉइंट क्या शो करेगा, डायरेक्शन किसकी, मोशन की, जब फोर्स की जो एक्ट कर रही है conductor पे। एक बार फिर से रिपीट कर रही हूँ कि अगर, अगर फर्स्ट फिंगर आपकी डायरेक्शन magnetic field की रिप्रेजेंट कर रही है, सेकंड फिंगर करंट की कर रही है, तो जो आपका थंब है वो रिप्रेजेंट करेगा आपको डायरेक्शन ऑफ मोशन या फोर्स जो एक्ट कर रहा है किस पे, conductor पे। और डिवाइसेस जो यूज़ हो रही हैं करंट कैरिंग conductor में और magnetic field में, जिसमें इलेक्ट्रिक मोटर हो गई, इलेक्ट्रिक जनरेटर हो गया, लाउड स्पीकर्स हो गए, माइक्रोफोन्स हो गए, और जो भी मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट है, ठीक है, उन पे यही रूल हम अप्लाई करते हैं। नेक्स्ट आगे के सेक्शन में हम स्टडी करेंगे इलेक्ट्रिक मोटर्स और जनरेटर्स के बारे में। आज के लिए इतना ही। इस वीडियो में हमने देखा कि कैसे फोर्स एक्ट करती है किस पे, करंट कैरिंग conductor पे, और कैसे magnetic field उसी पे अपोजिट एक्ट करती है, ठीक है। ये हमने इसमें देखा और फ्लेमिंग लेफ्ट हैंड रूल के बारे में पढ़ा। और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Bye bye.